आर्मी जवान का इंजिनियर बेटा 24 साल तक नहीं पकड़ी लेदर गैंज अब IPL में रिशब पन के पडोसी ने मचा दिया गदर साड़े तीन ओवर, पांच रन, पांच विकेट और लखनव आईपिल से आउट गंभीत जब दक कुछ समझ पाते, खेल खत्म हो चुका था महेंज तीन मिनट में समझे उस तीन ओवर का खेल, जिससे रातो रात आईपिल को एक नया स्टार मिल गया जस्प्रित बुम्रा और जोफरा आर्चर ये दो बड़े नाम थे, जिने फैंस इस साल आईपिल में साथ में खेलते देखना चाते थे हलाकि बुम्रा चोट के चलते टूर्णामेंट में ही हिस्सा नहीं लिया, वहीं जोफरा आर्चर बीच सीजन में ही बाहर हो गए ऐसे में यह सवाल था कि इन दो दिगज खिलाडियों की कमी कौन पूरा करेगा, लेकिन वो कहते हैं न कि आपदा में ही आउसर होता है इस मोके का फाइदा उठाने के लिए मुमो इंडियस के कप्तान रोईश शर्मा ने कई खिलाडियों को मोका दिया, पर सभी फेल साबित हुए लेकिन इन सब के बीच मुमो इंडियस ने एक 29 साल के बॉलर को मोका दिया, वो 29 साल के जरूर थे, पर शिर्स इस्तर की क्रिकेट काउने कोई खास अनुभाव नहीं था पर उस नई नवेले वॉलन ने अपनी कहर बरपाटी गेंदों से ऐसी आगुगली कि फेंस बुमरा और आर्चर तक को भूल गए जी और ये कारणामा कर दिखाया उत्राखन के तेज गेंद बाच और इशब पंद के परोशी आकास मधवाल ने अगर आप भी इन सवालों के जवाब ढूनने के लिए इस वीडियो को प्ले किया है तो आपने बिल्कुल सही किया है आज हम आपको इस वीडियो में आकास मधवाल की क्रिकेटिंग जैन्नी के बारे में विस्तार से बताएंगे आपको बता दें कि उत्राखन के रूड की जीले के रहने वाले 29 वर्षी आकास के लिए सफर इतना आसान भी नहीं था 25 नमबर 1993 में पैदा हुए आकास के पिता भारते सेना में थे साल 2012 में एक हदसे में उन्होंने अपने पिता को खो दिया उस दोरान आकास इंजिनिरिंग की बढ़ाई कर रहे थे इंजिनिरिंग करने के बाद आकास को क्रिकेटर बनने का चसका लगा इससे पहले वसीर्फ टेनिस बॉल से क्रिकेट खेला करते थे 24 साल की उम्रे तक उन्होंने कोई लेधर गैंद को हाथ तक नहीं लगाया था कवी फार्मल कोचिंग भी नहीं ली थी एक रोज अचानक उत्राखन की टीम के ट्राइल्स के लिए पहुँच गए जहां कोच मनिश जाउन से काफी प्रभावित हुए थी फिट टीम में शामिल कर अपनी देख रेक में ही आकाश को ग्रूम करने लगे टेनिस वाल से खेलने की वज़े से आकाश के पास पेस थी जिसका उन्हें अब फाइदा होता है आकाश मदवाल को पिछले सीजन यानी 2022 में चोटिल सुज कुमार जादक की जगा बतोर रिप्लेस्मेंट मुंबा इंडियस स्कुएंट में शामिल किया गया था मगर एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला इस बार उन्हें 20 लाग के बेस प्राइज में टीम ने रिटेन किया और अब यह सस्ता फ्लियर सबसे महेंगे काम कर रहा है जस्पित बूमरा और जोपरा आर्चे जैसे दिगजों की गेर मौजुदकी में कहर धा रहा है छोटे कद की वज़े से उनकी स्कीट खाती गैंदों से बल्लेबाट जिस तरह से गच्चा खा रहे है तो सोशल मेडिया में उन्हें मुंबई का अगला बूमरा बताया जा रहा है लखनो सुपर जैंस के खिलाब पंजा खोलकर आकाश मदवाल आइतियल प्लेओप में पांच फिकेर लेने वाले पहले क्रिकेटर बन गए है आकाश ने पारी के दुसरे और अपने पहले ही ओबर में प्रेयर्ट मांकं को आउट कर पहला जटका दिया दसमें ओबर में कप्तान रोईश चर्मा ने दोवारा मदवाल को मोच्चे पर लगाया इस बार उनों इन लगाता है दो गैंदों पर पहले आयूश बदोनी और फिर इंफॉर्म बल्लेवाई निकोलस पूरन को आउट कर लखनों को मुशील में डाल दिया सूपर जाइंस ने रनों का शर्तक 15 ओबर में पूरा किया लेकिन मदवाल के इसी ओर में रवी विश्णोई ने लॉंग उन पर जॉर्डन को कैश दे दिया लखनों को अंतीम पाच ओर में 83 नेनों की जोरत थी पर मदवाल ने मौसिन खान को बोल्ड करके मुंबे को दुसरे क्वालिफायर में जगा दिला दी मैच के बाद आकाश से सवाल किया गया कि अब तक आप कहां चुपे थे तो मदवाल ने जवाब दिया कहीं नहीं ट्रैक्टिस कर रहा था इस मोके का इंदजार कर रहा था उन्होंने आगे कहा पहले इंजिनियर्ग के बढ़ाई की फिर क्रिकेट को प्रेशन मना कर मैनत की तब यहां पहुंचे हैं आकाश यह कहना भी नहीं भूले कि इंजिनियर्स में जल्दी सिखने की टेंडेंसी होती है